जिस तरह से कोरोना की दूसरी लहर आई उसके बाद आक्सिजन की जिस तरह से लोगों ने आहमियत समझी है किस तरह से आक्सिजन की कमी हुई देश भर में इस आक्सिजन की कमी को देखा गया और उसके बाद लोग जागरत हुए इस बात को लेकर कि आक्सिजन कितनी जरूरत जरूरी है हम सब के लिए और इसी को लेकर विक्रशी वद्धियालय के कुल्पती जी ने बड़ा आहम फेसले हैं जो भी व्यक्ति यहांपर आएंगे वह सभी व्यक्ति यहांपर टेक्स हुम और क्या कुछ जानकारी के लिए हमारे साथ खुद कुलपती जी हैं उनसे बात करेंगे सर एक टेक्स लगाने की बात की गई है किस तरह का यह टेक्स होगा क्या कुछ रहेगा और क्या है इस पूरिसमें अभी आप यह देख रहे हैं कि विक्रम विश्विद्याल मध्य प्रदेश का दूसरा विश्वि भंने आते हैं यह दि हम देखें तो एक ब्यक्ती जो है साथ आठ मिनट में कम से अधा लीटर जो आउक्सिजन एक मिनट में यह रहायर लेता है और उसमें 20 परसेंट जो है ऑक्सिजन होती है इस तरीके से हम देंगे तो पूरे समय जो है साड़े 500 लीटर ऑक्सिजन वो न करता है यहां पर चार से पांच जार लोग सुबह साम घूमते हैं इस केंपस की कितनी ऑक्सीजन आप अंदाज़ा लगाई है कि कितनी ऑक्सीजन लोग यहां के कंजियूम कर रहे हैं उस दायरे में यहीं हम देखें तो एक पौधा जो है अभी तो खतम होगी उसी को ध्यान में रखते हुए चुकि करोना काल में अभी लोगों को ऑक्सीजन के आहमियत पता चली एक सिलिंडर जो दस लीटर का होता है उसका भी हजारों में लोगों ने खरीदा इसलिए हम लोगों ने यह कंसर्टी स्टार्ट किया है कि नेचुरल ऑफ ऑक्सीजन तो जो यह नेचुरल ऑक्सीजन की इंडस्टी है इंडस्टी में भी हमें इंवेस्ट्मेंट करना पड़ता है तो मेरा एक यह थोड़ा सभी शहरवाशी जो यहां घूमने आते हैं मेरा अनुरोद है कि एक एक एरिया को वो ले ले लें टाइक्स का मतलब पर पाटिसिपेट करते तो उन्हें माना किया जाए गूमने से ऐसा भी नहीं है लेकिन इसका उद्देश है कि कोई भी जो आता है वह अपना एक एरिया इस विश्विद्याले कर ले ले जहां कि पोधे लगाए और पोधे को संरक्षित करें यह नहीं कि अभी मैं देख र जाते हैं जानवर खा जाते हैं तो मेरा सभी लोगों से एक अभियान में जुड़ने का जो एक आविवान है कि मतलब आप एक एक एरिया ले ले लिए वहाँ थोड़ी से फैंसिंग करवा दीजिए और एक यदि खुद किसी आदमी से साल भर उसको मेंटेन करा सकते हैं तो कराइए नहीं तो आप सुबह साम घूमने आते हैं एक बोटल पानी अपने घर से लाइए या जो पानी पीने के लिए आप लाते हैं उसको उन पौधों को सीचते जाएंगे तो वो पौधे बड़े हो जाएंगे और एक दिन ऐसा आएगा कि इस केंपस में ऑक्सीजन की भ में पौधे हैं और अब इसको कितना बढ़ाने का कोई लक्ष रखा गया है कम से कम हमारे केंपस में कम से कम हमारा एक लाग पचास जार्श लेके लाग पोधे होंगे लेकिन अभी हमारे पस बहुत सारा जगह खाली पड़ी है उसको हम प्लानिंग कर रहे हैं कि यह उसमें पोधे लगाते तो कम से कम दो लाग पोधे तो आज की डेट में भी लग सकते हैं जो लोग सर आएंगे सुबह यहां पर गूमने उनको किस तरह से मोटिवेट करें उनको मोटिवेट करने के लिए अभी एक संस्था भी हमारे पास खुद अप्रोच किया ब्रिक्ष मित्र वो लोग संडे को जो है एक मिटिंग कर रहे है और यहीं खड़े हो जाएंगे और जितने घूमने वाले आएंगे उनको सब को इक ठा करके उनसे एक संगूष्ट ही करेंगे उनको सब को diff . लोग विश्यम सकति चया का children करेंगा जैसे आगे फिलों आगे आएंगे उनको हम एक एरिया उसको उस अपने विभाग के सामने उसको पौदे लट कर दी जाएंगे कि आप इसको लगा और दो साल का कॉरस है तीन साल चार साल का अर को तब तक उस पौदे की आप सेवा करो और वहां पर आप उसके प्रॉपी लो सेल्फी लेकर के हर महीने प्रोजक्त उसमें क्रेडिट में उनको टांसफर किये जाएंगे ये भी है कि उससे हमारे जो बहुत सारे विभागों में ये समस्या हैं वो खतम हो जाएंगे तो ये थे हमारे साथ प्रोफेसर अखिलेश कुमरपांडे जो कुलपधी जी हैं यहांके तकरिबन एक लाक से अधीक पोदे लिए लगवा चुके हैं और उसके बाद भी ये चाहते हैं कि एक फेक्टरी जो नेचरल फेक्टरी ऑक्सिजन की लगना चाहिए यहां पे इसको दूसरी बात यहीं जो लोग यहां पर गुमने आते हैं उन्हें एक पोधा यहां पर लगाना होगा और उसकी देखवाल उन्हें आने वाले समय तक करनी होगी जब तक पोधा पेड़ बनकर लोगों को आउसीजन नहीं देता